डॉक्टर, आपने बात की जीईआरडी की और फिर आपने ट्रीटमेंट की बात की, तो इसमें किस तरह की ट्रीटमेंट्स दी जाती हैं?
सो जीईआरडी के ट्रीटमेंट्स में जो फर्स्ट जो बेसिक ट्रीटमेंट है दैट इज़ बाई मेडिसिन्स। तो हम पेशेंट्स को मेडिसिन्स देते हैं जिससे कि उनका पेट के अंदर का जो एसिडिटी है वो थोड़ी सी कम रहे, और कुछ ऐसी दवाइयाँ जिससे कि ये जो इसोफेगस की मोटिलिटी है वो उसको आगे बढ़ाता रहे और वो रिफ्लक्स ना हो। बट अगर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सीवियर है, जैसे कि अगर किसी पेशेंट को ऑलरेडी इसोफेगस के अंदर ज़ख्म हो चुके हैं, या फिर उनको एक बहुत बड़ा हाइटस हर्निया है, मतलब कि जो उनका इसोफेगस और स्टमक का जंक्शन है वो पेट से खिसक के ऊपर चेस्ट में आ चुका है, और तो इन पेशेंट्स को डिपेंडिंग ऑन their सिम्टोमेटोलॉजी हमको सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। और ये सर्जरी एक बहुत ही कॉमन सर्जरी है आजकल जो दूरबीन द्वारा की जाती है, और इसमें risk is almost minimal, there is not much risk in that.
तो कह सकते हैं कि एसिडिटी या गैस इस हद तक भी बढ़ सकता है कि आपको सर्जरी करानी पड़े इसके लिए?
So we are so इसमें हम एसिडिटी uh, को और जीईआरडी को थोड़ा सा अलग अलग रखेंगे। सर्जरी की ज़रूरत उन पेशेंट्स में पड़ती है जिनको जीईआरडी यानी कि खाना वापस आने की समस्या बहुत ज़्यादा है, बट प्लेन एसिडिटी यानी कि पेट में जलन होना, पेट फूलना, उन पेशेंट्स को सर्जरी की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो इस डायग्नोज क्या होगा इसके लिए?
सो, अगर किसी भी पेशेंट को पेट से रिलेटेड ये वाली समस्या है कि उनको पेट में जलन रहती है, पेट फूलता है, ब्लोटिंग है, नोजिया है या जीईआरडी है, तो उनके लिए जो बेस्ट इन्वेस्टिगेशन है that is an upper GI endoscopy, जिसमें हम एक ट्यूब होता है जिसके एंड पे एक कैमरा होता है, वो हम मुंह से डालते हैं और हम अंदर जाकर के पूरा उनका इसोफेगस, स्टमक और डुओडेनम वाला पार्ट देख करके वापस आते हैं। तो इससे हमको पता लगता है कि पेट के अंदर कितने ज़ख्म हैं, कोई अल्सर तो नहीं है, और जो ये अल्सर है कोई इसोफेगस वाले पार्ट पे तो कोई अल्सर नहीं है, कोई हाइटस हर्निया तो नहीं है, और उसके बाद में we have to treat these patients.